सब्सक्राइब कीजिए NANDASANA HARDIK चैनल को और प्रेस कीजिए इस बेल आइकन को, उससे आपको सबसे पहले मेरी न्यूज़ मिलती रहे।
नमस्कार दोस्तों, तो आज हम यहाँ पे बात करने वाले हैं UPS के Block Diagram के बारे में। तो दोस्तों UPS के Block Diagram के बारे में बात करें उससे पहले मैं आपको यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि UPS हम क्यों यूज़ में लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे अपने पहले इंट्रोडक्शन में भी मैंने बता दिया था, लेकिन वापस एक बार बात करता हूँ जो टॉपिक थोड़ा सा रह गया था। UPS यानी कि अपने अनइंटरप्टेड power supply, जब power system supply अपनी कट, कट हो जाती है या फिर हमें नहीं मिलती है, तब हमें UPS के थ्रू यहाँ पे power supply system continuous मिलता रहता है। जैसे कि अपने हाई राइज बिल्डिंग है, इंडस्ट्रियल एरिया है, जिसमें यहाँ पे UPS की जगह पे जनरेटर लगाए होते हैं। जैसे कि power supply system चली गई, दो या पाँच मिनट के अंदर ऑटोमेटिक जनरेटर स्टार्ट हो जाते हैं और हमें power supply system मिल जाती है। और जैसे ही लाइट आती है जनरेटर बंद हो जाते हैं। तो इस, इस तरह हमें यहाँ पे power supply continuous मिलता रहता है। लेकिन UPS की बात करूँ तो यहाँ पे UPS जो हम घर में यूज़ में लेते हैं कंप्यूटर सिस्टम को कंटिन्यूस चालू रखने के लिए, यानी कि जब अपनी power supply system cut हो जाए और अपना जो कंप्यूटर पे काम करते हैं वो काम कहीं बीच में ना रुक जाए, अपना डेटा सेव करके हम क्लोज कर सके, उतना टाइम मिल सके हमें power supply system के साथ, तो यहाँ पे हम UPS काम में लेते हैं। तो उसके Block Diagram में बारे में हम बात करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम Block Diagram में देखते हैं तो यहाँ पे सबसे पहले हमें इनपुट power supply मिलता है जो अपने रेगुलर वही है। अब UPS में क्या होता है तो यहाँ पे एसी इनपुट हमें 230 वोल्ट या मिल गया, जो नॉर्मल हम यूज़ करते हैं वो हमें यहाँ पे वोल्टेज सप्लाई मिल गया। अब वो ही power supply system हम rectifier को देते हैं। rectifier क्या करता है, एसी में से डीसी में ट्रांसफर कर देता है। फिर आगे हम बात करें तो यहाँ पे वो एक सोर्स बैटरी में जाता है और एक सोर्स आगे डायरेक्ट inverter में चला जाता है, और inverter के थ्रू डीसी में से एसी कन्वर्ट होके वापस वही हमारा लोड यानी कि कंप्यूटर सिस्टम या किसी भी चीज़ में जहाँ पे हम यूज़ में लेने वाले हैं उस चीज़ को मिल जाता है। तो ये सिंपल सा Block Diagram है। पहले हमें power supply मिला, उस power supply को अंदर यहाँ पे जो UPS सिस्टम है उसके अंदर हम यहाँ पे पहले रेक्टिफाई होगा, यानी कि एसी में से डीसी में कन्वर्ट होगा। उसके बाद एक सोर्स जाएगा बैटरी में और एक सोर्स जाएगा उसका सेम inverter में। inverter डीसी में से एसी पावर कन्वर्ट कर देगा और हमने कंप्यूटर यानी कि लोड के पास भेज देगा। अब जब अपना मेन एसी इनपुट कट हो गए, यानी कि अपने जो गवर्नमेंट की तरफ से लाइट मिलती है या फिर कोई भी हो, अपनी main power supply regular system cut हो गया, तो अब क्या होगा, जो हमारी बैटरी है ना UPS की, उस बैटरी में से पावर डायरेक्टली आएगा inverter में। तो बैटरी का पावर डीसी में रहता है, inverter डीसी को एसी में रूपांतरित कर देगा और डायरेक्ट अपने लोड के साथ हम कनेक्ट कर देंगे। तो इस तरह का पूरा का पूरा UPS का Block Diagram यहाँ पे है। दोस्तों अगर इस वीडियो के अंदर किसी को भी कुछ भी डाउट है तो हमें यहाँ पे कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट कर दो, मैं उसके जल्द से जल्द रिजोल्यूशन आपको दूंगा। और यहाँ पे UPS का Block Diagram में हमारे मेन तीन पार्ट है, जैसे कि तीन यहाँ पे उपकरण यानी कि भाग है, महत्वपूर्ण UPS के तीन भाग है। पहला भाग है अपना rectifier, दूसरा भाग है अपना बैटरी और तीसरा भाग है अपना यहाँ पे inverter. उसके बारे में मैं सेपरेट सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, rectifier के बारे में, बैटरी के बारे में और inverter के बारे में, ताकि हमें थोड़ा और जानकारी यहाँ पे एड डिटेल कर सके और अपना वीडियो ज़्यादा लॉन्ग भी ना बने। तो नेक्स्ट वीडियो हमारा रहेगा यहाँ पे rectifier के बारे में। दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल NANDASANA HARDIK को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगर आपको कोई सुझाव है तो मुझे कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट कर दीजिए, मैं उसको जल्द से जल्द रिजोल्व करके आपको यहाँ पे आगे बेहतरीन, अ, जानकारी दूंगा। थैंक्स।